Hello students, आज हम सितंबर का पार्ट थ्री कवर करेंगे। सो, चलिए क्वेश्चन नंबर वन पे बात करते हैं। ये जो सेशन है हमने फिफ्थ ऑफ सितंबर के जो Current Affairs है उनके ऊपर बनाया हुआ है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर वन कवर करते हैं। Which app is launched by the Union Minister of Education to develop Indian English pronunciation in the unique Indian way? कौन सी ऐप जो है लॉन्च की गई है यूनियन मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन के द्वारा, जिससे कि वो फोकस करेंगे बच्चों के प्रोनाउंसिएशन पे, ठीक है, और वो उस पर एक इंडियन वे, एक इंडियन यूनिक वे से बच्चों को सिखाएँगे। चलिए ऑप्शन में पढ़ते हैं। पहला ऑप्शन है इंग्लिश प्रो, बी है प्रो इंग्लिश, सी है इंग्लिश ज्ञान, या डी है इंग्लिश लर्निंग। सो आपका करेक्ट आंसर क्या है? आपका करेक्ट आंसर है, मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में भी लिख के कि आपका करेक्ट आंसर क्या है। दैट इज़ इंग्लिश प्रो, मतलब ए ऑप्शन आपका करेक्ट है। चलिए इसके बारे में डिस्क्रिप्शन में पढ़ते हैं। Union Minister of Education Ramesh Pokhriyal Nishank launch English Pro, a free mobile app developed by the English and Foreign Language University Hyderabad. So इस ऐप को किसने डेवलप किया है? इस ऐप को डेवलप किया इंग्लिश और फॉरेन लैंग्वेज यूनिवर्सिटी हैदराबाद ने, ठीक है। ये एक फ्री मोबाइल ऐप है जिसे इन्होंने डेवलप किया है। Member of University Grant Commission and E F L U Vice Chancellor E Suresh Kumar said that the app developed under university social responsibility is the first of its kind initiative by any university in the country and will help learner to develop English to develop Indian English pronunciation in the unique Indian way. So उनका फोकस क्या है कि वो जो इंडियन इंग्लिश प्रोनाउंसिएशन है वो उनको डेवलप करे यूनिक वे में, ठीक है। और जो उधर की जो, जो यूनिवर्सिटी की जो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है उन्होंने ये इनिशिएटिव लिया है, ठीक है, कि वो एक ऐसी ऐप डेवलप करे जिससे कि सब बच्चों को इंग्लिश के बारे में अच्छे से नॉलेज मिल सके, उनकी प्रोनाउंसिएशन अच्छी हो सके। तो ये कौन सी ऐप है? English Pro. हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, dash edition of senior officials meeting of Mekong Ganga Cooperation held on fourth September 2020। कौन से एडिशन की सीनियर ऑफिशियल्स की मीटिंग जो है मेकोंग गंगा कॉपरेशन की वो हुई थी फोर्थ ऑफ सितंबर को। सो देखते हैं ट्वेल्थ एडिशन की हुई थी, इलेवेंथ, ट्वेंटी फोर्थ या ट्वेंटी फर्स्ट। तो बताइए कौन सा करेक्ट आंसर। सो हुई थी ट्वेल्थ एडिशन। चलिए डिस्क्रिप्शन में पढ़ते हैं। Establish in 2000, the Mekong Ganga Cooperation comprises 6 member country to foster culture and commerce among them. 4 area of cooperation are culture, education, tourism and transport. इनकी कौन सी मीटिंग थी? ट्वेल्थ मीटिंग थी। कब हुई? फोर्थ सितंबर को। किसकी थी? मेकोंग गंगा कॉपरेशन। इनकी फोर की एरियाज कहाँ हैं जहाँ ये फोकस करते हैं? कल्चर पे, एजुकेशन पे, टूरिज्म पे और ट्रांसपोर्टेशन में, जैसे कि हमने डिस्क्रिप्शन में। आपका करेक्ट आंसर क्या है? ए ऑप्शन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। सो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is appointed as the first cricket ambassador of S B O T O P? किसे फर्स्ट क्रिकेट एम्बेसडर बनाया गया S B O T O P का? सो ऑप्शंस में दिया Virat Kohli, Sachin Tendulkar, Dwayne Bravo, Kapil Dev. So ये बनाया गया है ड्वेन ब्रावो को।
सो कौन बने हैं first cricket ambassador of S B O T O P? That is Dwayne Bravo. So हमारा क्वेश्चन नंबर 4 है, who has launch the state of young child in India report? किसने लॉन्च की है the state of young child in India report? Venkaiah Naidu, Amit Shah, Smriti Irani, Rajnath Singh. So बताइए किसने लॉन्च करी है? आई होप आपको इसका आंसर पता होगा। ये लॉन्च करी वेंकैया नायडू जी ने। सो चलिए डिस्क्रिप्शन में पढ़ते हैं। The vice president Shri Venkaiah Naidu called for a well strategized collective action on multiple fronts to ensure wellbeing of young children for India to take full advantage of demographic dividends. The State of Young Child report a comprehensive account of the challenge related to early child development in India. So ये जो रिपोर्ट है the state of young child in India, इसके अंदर उन्होंने चाइल्ड की जो डेवलपमेंट होती है अर्ली स्टेज पे उसके बारे में इन्होंने पूरा बताया और उसके डेमोग्राफिक ट्रेंड्स भी शेयर करे हैं। किसने करे हैं? जो हमारे वाइस प्रेसिडेंट है वेंकैया नायडू जी ने। हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has done partnership with RBL bank to launch cardless cash withdrawal facility from ATM through IMT system? IMT मतलब इंस्टेंट मनी ट्रांसफर। सो हमें ऑप्शंस में दिया हुआ है फोन पे, पेटीएम, ई पे पेमेंट सिस्टम या एस बी आई बैंक। सो इसका करेक्ट आंसर है किसने करी है आरबीएल बैंक के साथ पार्टनरशिप की, वो लॉन्च करेगी ये दोनों मिलकर cardless cash withdrawal facility ATM से। सो ये करिए ई पे पेमेंट सिस्टम ने। करेक्ट आंसर है आपका सी। चलिए डिस्क्रिप्शन में पढ़ते हैं। RBL bank has launch cardless cash withdrawal facility for customer through the IMT system. इन्होंने ये फैसिलिटी विड्रॉल सिस्टम की कस्टमर्स के लिए ओपन करी है आईएमटी सिस्टम्स के द्वारा। RBL bank has tied up mPay payment system. RBL ने टाई अप किया है एम पे पेमेंट सिस्टम के साथ, एक global financial technology provider to offer the services. ये ग्लोबल फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी है जो ये सर्विस प्रोवाइड करेगी। RBL bank customer can withdraw cash without their debit card. RBL bank के जो कस्टमर है वो अब विड्रॉ कर सकते हैं कैश विदाउट उनके डेबिट कार्ड्स के from 389 IMT enabled ATMs. 389 IMT enabled ATM से, मतलब जिन एटीएम में आईएमटी एनेबल्ड है उनमें से, ऑफ आरबीएल बैंक और more than 40,000 other bank across the country, और 40,000 अदर बैंक के एटीएम से अक्रॉस द कंट्री। सो किसने करी है ये cardless cash withdrawal facility ATM के द्वारा थ्रू आईएमटी सिस्टम, जिसमें आरबीएल ने किसके साथ करी है पार्टनरशिप? उन्होंने करी है ई पे पेमेंट सिस्टम के साथ। और आप ये साइड में एक छोटा सा फोटो भी देख सकते हैं जिसके अंदर हमने दिखाने की पिक्चर में दिखाया है कि आरबीएल ने पार्टनरशिप किसके साथ करी है, एम पे पेमेंट सिस्टम के साथ। ये आपको लर्न रखना है, आपके दिमाग में रखना है, मतलब आपको विदाउट कार्ड आप कैश विड्रॉ कर सकते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, which app is launch by the Punjab government to inspire people to make citizen greenery saviour? कौन सी ऐप लॉन्च की गई है पंजाब गवर्नमेंट के द्वारा कि जिससे वो इंस्पायर कर सके लोगों को ग्रीनरी सेवियर के लिए? सो वो है रखवाली, आय रखवाली, ग्रीनरी रखवाली, ग्रीन सेवियर। सो ये लॉन्च की गई है ऐप पंजाब गवर्नमेंट के द्वारा जो इंस्पायर करेगी ग्रीनियर सेवियर को जो लोगों को इंस्पायर करेगी कि उन्हें अपने फॉरेस्ट का ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए, वो उस ऐप का नाम है आई रखवाली। चलिए इसके बारे में डिस्क्रिप्शन में पढ़ते हैं। To further strengthen its drive to preserve and maintain the environment in Punjab and make people stakeholder in the process, the state forest department launched iRakhwali application to help netizens to become greenery savior. Punjab government ने ये ऐप इसलिए लॉन्च करी है कि जिससे वो लोगों को अवेयर करा सके कि उन्हें ग्रीनरी का और फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का कितने अच्छे से ध्यान रखना है, जितने भी ट्रीज है उनका अच्छे से ध्यान रखना है, जैसे कि आप इस फोटो में देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has launch its first kind digital credit card with a combination of UPI and buy now pay later concept. वाह, कितना अच्छा डिजिटल कार्ड इन्होंने लॉन्च किया है यूपीआई के कॉम्बिनेशन से। आप बाय अभी कर सकते हैं, ठीक है, और आप पे बाद में कर सकते हैं, ये कॉन्सेप्ट है। तो वो किसने लॉन्च किया है? सो ऑप्शंस में दिया हुआ है लेजी पे, बी है पेटीएम, सी है फोन पे, डी है फ्री चार्ज। सो ये लॉन्च किया है लेजी पे ने। चलिए इसके बाद डिस्क्रिप्शन पढ़ते हैं। Lazy Pay launch है unique digital card credit card that combines UPI and the buy now pay later concept called Lazy UPI. The solution is a prudent response to the market demand for easy access to credit across online and offline platform and higher ticket size pay later option. Lazy Pay ने ये लॉन्च किया है यूनिक डिजिटल क्रेडिट कार्ड जो कंबाइन कर रहा है यूपीआई का and buy now pay later concept को, जिसे इन्होंने लेजी यूपीआई बनाया है, ठीक है। ये सॉल्यूशन है, ये प्रोवाइड करेगा लोगों को ऑनलाइन एंड ऑफलाइन प्लेटफॉर्म कि जिससे कि वो मार्केट में कोई भी अगर उनको कोई चीज़ खरीदनी है तो वो इस कॉन्सेप्ट से ले सकते हैं, बाय now पे लेटर का जो इनका कॉन्सेप्ट है। तो किसने digital credit card combination of UPI launch किया है? लेजी पे ने, ठीक है, और वो उसका नाम क्या है? Lazy UPI. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, who hosted G twenty leader summit in 2020? किसने G twenty leader summit host किया है 2020 का? सो हमें ऑप्शन में दिया हुआ है Saudi Arabia, Italy, Japan, Mexico. So ये लॉन्च किया सऊदी अरेबिया ने। चलिए इसका डिस्क्रिप्शन पढ़ते हैं। The virtual summit was plan by Saudi Arabia, which is the current chair of the group, to discuss the global challenges posed by the coronavirus outbreak and to come up with a coordinated response. For the first time, the group of major 20 economics in the world convened virtually to discuss a global crisis. So ये वर्चुअल समिट है जो कि सऊदी अरेबिया ने प्लान किया था। इस समिट में उन्होंने पूरा ध्यान दिया है जो ये कोरोना वायरस का आउटब्रेक हुआ है इकोनॉमी में उसके ऊपर। इन 20 कंट्रीज की जो इकोनॉमी है उन्होंने ग्लोबल क्राइसिस के बारे में बात करा है जो कि कोरोना वायरस कोविड नाइन्टीन की वजह से आए हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is going to receive first inland shipping cargo from Bangladesh under P I W T T. P I W T T क्या है? Protocol for inland water trade and transit. इसके अंतर्गत कौन से फर्स्ट जगह है जो कि इनलैंड शिपिंग कार्गो की रिसीव करेगा बांग्लादेश से? सो वो दिया हुआ है त्रिपुरा ऑप्शंस में, B Goa, C Kolkata, D Kerala. So बताइए करेक्ट आंसर कमेंट सेक्शन में लिखिए प्लीज। सो ये है त्रिपुरा आज का करेक्ट आंसर है। चलिए डिस्क्रिप्शन पढ़ते हैं। The portal the protocol for inland water trade and transit was signed between India and Bangladesh in 1972 to provide inland waterways connectivity between the two countries, particularly with the northeastern region of India, and also to enhance bilateral trade. In the last year, approx 3.5 MMT of cargo was transported between India and Bangladesh on the protocol routes. So ये protocol for inland water trade and transit जो है साइन किया इंडिया और बांग्लादेश ने 1972 में। ये प्रोवाइड करेगा इनलैंड वाटरवेज कनेक्टिविटी को दो कंट्रीज के बीच में, ठीक है, particularly with the north eastern region of India and also enhance bilateral trade. Last year इन्होंने अप्रॉक्स 3.5 एमएमटी कार्गो जो था वो ट्रांसपोर्ट किया था between India and Bangladesh on the protocol routes पे। सो किसने, किस, कौन रिसीव करेगा? त्रिपुरा। कहाँ से? बांग्लादेश से। कौन, किसके under? Under the protocol for inland water trade and transit. हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, who sign MOU with Indian Sweden health care innovative innovation centre to nurture frugal innovation. किसने साइन किया है MOU Indian Sweden health care innovation centre के साथ, जिससे कि वो जो हेल्थ केयर सेक्टर है उसमें एक अफोर्डेबल और एक्सेसिबल कर सके हेल्थ केयर सेक्टर को अपनी इनोवेशंस के साथ। सो ऑप्शन बी है सी कैम, बी है एम्स, सी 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 है medical council of India, D है मेरा अस्पताल। सो ये उन्होंने किया एमओयू साइन सी कैम के साथ। सी कैम क्या है? Centre for cellular and molecular platform. चलिए डिस्क्रिप्शन में पढ़ते हैं। C CAM has signed a pact with the Indian Sweden Healthcare Innovation Center to jointly identify and nurture frugal innovations and make quality healthcare affordable and accessible for all. This crucial collaboration with the Swedish econ- ecosystem is aimed at building a strong crop of world-class biopharmaceuticals, medtech, diagnostic, neurodiagnostics and other healthcare intervention in India for India and beyond. इसलिए बनाया है कि जिससे ये दोनों एक साथ काम करके एक accessible affordable health care maintain करे, उनका क्वालिटी मेंटेन करे, किसमें? बायोफार्मास्यूटिकल्स में, मेडटेक में और डायग्नोस्टिक में। सो, किसने साइन किया Indian Sweden health care innovative centre के साथ अपना MOU? That is C CAM. C CAM क्या है? Centre for cellular and molecular platform. हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, where is Kaziranga national park is located? Kaziranga national park कहाँ पे लोकेटेड है? हमें ऑप्शंस भी दिया हुआ असम, बी है दिल्ली, सी है केरला, डी है राजस्थान। सो ये लोकेटेड है असम में। प्लीज आपको पता होना चाहिए क्योंकि अभी इसे एक्सपेंड किया जा रहा है 3053 हेक्टेयर्स के अकॉर्डिंग। ये लेटेस्ट न्यूज़ है, इसलिए मैंने ये क्वेश्चन इधर रखा है। चलिए डिस्क्रिप्शन में पढ़ते। Kaziranga national park is a national park in the Golaghat Karbi Anglong and Nagaon district of the state of Assam. ये है असम की एक डिस्ट्रिक्ट में। The sanctuary which host two third of the world great one horn rhinoceros, the world heritage site. ये क्यों राइनोसोरस की वजह से, और इसे एक्सटेंड किया जाता है 3053 हेक्टेयर्स, जो मैंने आपको ऑलरेडी बताया था। सो काजीरंगा नेशनल पार्क कहाँ है? ये है असम में। अब इस स्लाइड के अंदर मैंने आपको जो, जो अभी न्यू न्यू बुक्स आई हैं या कोई मेन इंपॉर्टेंट डे है उसके बारे में बताया। UNEP launch a book the little book of green nudge inspire students around the globe to adopt green lifestyle. बहुत अच्छी बात है कि लोग आजकल बहुत ही ग्रीनरी को बहुत ही बढ़ावा दे रहे हैं। जैसे पंजाब गवर्नमेंट ने एक ऐप लॉन्च करी आई रखवाली, और इन्होंने एक अच्छी सी बुक लॉन्च करी जिससे कि लोगों को और बच्चों को पता चलेगा कि हमारे आसपास पेड़ पौधों का कितना महत्व है। सो यूएनईपी की फुल फॉर्म क्या है? यूएनईपी की फुल फॉर्म है United Nation Environment Programme. So किसने लॉन्च करी ये book? United Nation Environment Programme ने। बुक का नाम क्या है? The little book green nudge. क्या है बुक का नाम? The little book of green nudge. ये स्टूडेंट्स के लिए लिखी गई कि जिससे वो अडॉप्ट करे ग्रीनर लाइफस्टाइल। नेक्स्ट है Goonmeet Singh Chauhan is the author of the book Invertonomics featuring ideas to transform India. बहुत अच्छी बुक है जिसमें उन्होंने बताया है कि हम कैसे अपने आइडियाज को ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं, ठीक है, जैसे कि हमारा इंडिया ट्रांसफॉर्म हो रहा है। नेक्स्ट है Brazilian Independence Day is celebrated on seventh of September. Brazilian Independence Day कब सेलिब्रेट किया जाता है? सेवेंथ ऑफ सितंबर को।